देख रहा था और जो यहाँ हमें कुछ अभी चीज़ों को, आपके प्रशासनिक व्यवस्था को समझने का प्रयास कर रहा था कि आज के इस शुभ अवसर पर कुछ चीज़ें जानकारी लेनी ज़रूरी भी है, होनी भी चाहिए। लगभग 2000 के स्ट्रेंथ पर यहाँ पर जो आईएएस, आईपीएस, आईएफएस और jharkhand प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारियों का स्ट्रेंथ है, लेकिन काम, काम में अभी पूरा लक्ष्य के साथ काम नहीं कर रहे हैं, फिर भी बहुत बुरा भी नहीं है। उनमें से लगभग 1407 लोग यहाँ सिविल सर्विसेज सेवा में हैं। jharkhand की बात करें तो jharkhand इस देश का सबसे पिछड़े राज्यों में से एक है, लेकिन आप सब लोग पिछड़े हैं मैं नहीं समझता। सभी लोग पिछड़े हों ऐसा भी नहीं है। आप लोग उन प्रथम पंक्ति के लोग हैं जहां ये जिम्मेवारी है, ऐसे चुनौती को कैसे हम उस चुनौती का सामना करें। jharkhand आखिर क्यों पिछड़ा है? आज ये राज्य मजदूरों का राज्य बन गया, लेबर एसेंट्रिक स्टेट के रूप में इस स्टेट को जाना जाता है। क्यों? इस पर कभी हम लोग को सोचना चाहिए, क्या इस स्टेट को इसी स्तर पर रहने देना है या आगे भी बढ़ना है? इसके लिए क्या करना चाहिए, इनका इसके लिए क्या उपाय होने चाहिए, ये सारी जिम्मेवारी हमारी है, आपकी है।
इस स्टेट में, इस राज्य में S T S C populated state है। बहुत सारी चीज़ें आपके मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में ऑलरेडी दर्ज है कि आपको क्या करना है, नहीं करना है। आप लोग वेल ट्रेंड लोग के रूप में भी आते हैं, तो इस वजह से जो भी राज्य के अंदर उतार चढ़ाव है उसमें कहीं ना कहीं सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपकी और हमारी है। अगर राज्य को नुकसान हो, होगी तो उसकी, उसकी भी जिम्मेवारी हमारे आपके कंधे पर होगा, और बेहतर होगा तो भी उसकी जिम्मेवारी हमारे आपके कंधे पर होगा। आप इस राज्य के भौगोलिक बनावट के बारे में वन विभाग के पदाधिकारी पीसीसीएफ साहब ने, श्रीवास्तव जी ने बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन भी दिया। और किस तरीके से 1933 में यहाँ पर जंगलों का एक व्यवस्था था, आज की व्यवस्था क्या है। और मुझे लगता है 20-25 साल के बाद तो और भी बहुत, मतलब बिल्कुल सर में बिना बाल का सर वाले लोग जैसी स्थिति दिखेंगे। लेकिन अगर हम इतने बड़े पैमाने पे लूज़र हो रहे हैं कुछ चीज़ों पर, तो गेनर कहाँ हो रहा है, हमें फ़ायदा क्या मिल रहा है? ठीक है, आज समग्र विकास के लिए कई चीज़ें नुकसान कर, करनी पड़ रही है, तो फिर कुछ हमें उसके बदले में प्राप्त तो होना चाहिए। आप लोग, कई लोग मंदिर, पूजा पाठ, गुरुद्वारा, मस्जिद जाते हैं। बहुत सारे लोग अपनी मन्नत मांगने के लिए खस्सी का बल, बलि देते हैं। उसी प्रकार हम भी कई चीज़ों का बलि दे रहे हैं। आज जानवर शहरों में घूमने के लिए मजबूर हो रहा है, संतुलन भी नहीं बन पा रहा। जलवायु परिवर्तन तो ऐसा स्थिति है कि जिसका ये बताने की आवश्यकता नहीं है, हम लोग रोज महसूस करते हैं कि किस तरीके से आसमान से आग उगल रहा है। अभी आपने हाल में ही देखा कि महाराष्ट्र में कोई कार्यक्रम था गृह मंत्री जी का, जहां 12-13 लोग मारे गए सन स्ट्रोक से। मैं कल ही अपने गार्डन में घूम रहा था, तो जितने पेड़ पौधे फूल वगैरह लगे हैं, मैं देख रहा हूँ फूल के ऊपर के सारे फ्लावर सब ऐसा हो गया, लगता है किसी ने उसमें माचिस डाल दिया, इतना बुरा हाल। तो कई चीज़ें हैं, हम ज़रूर, हमने जैसे कहा कि जितने हम लोग कार्य कर रहे लोग यहाँ इस कैडर के लोग हैं सिविल सर्विसेज में 2000 के स्ट्रेंथ में, अगर 2000 लोग एक एक व्यक्ति अगर एक योजना की जिम्मेवारी भी ले लेता तो कई बड़ी परिणाम हमें नजर में आती। कोई एक भी योजना, आप कई चीज़ों पे काम करते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हेडक्वार्टर आ गए तो आप जिला में उस काम को आप छोड़ सकते हैं। आपके ही सहयोगी हैं, आपके ही लोग, आप ही के संवर्ग के लोग हैं। आज राज बने हुए 20 साल हो गए। 20 साल में ना जाने कितने लोग रिटायर कर गए, लेकिन इतने स्ट्रेंथ तो है। अगर इतने लोग हर बार एक एक योजना को भी लेकर के, मतलब एक योजना आप गोद ले लीजिए, तो क्या बदलाव हो सकता था। लेकिन हम लोगों ने भेड़ बकरियों की तरह चीजों को चलाने का प्रयास किया है। एक गड़ेरिया है तो एक हजार भेड़ है, चल रहा है चल रहा है।